आपका स्वागत है polity के एक और क्विज़ में। हमारे चैनल Encyclogk पे हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और थोड़ा सा वीडियो को शेयर किया कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में और अपने आसपास के लोगों को। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Which of the following constitutional amendment bill grant citizens a fundamental right to form cooperative societies? Cooperative societies को बनाने के लिए जो लोगों को परमिशन मिली थी वो किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में मिली थी? किस संविधान संशोधन से लोगों को कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनाने के लिए ग्रांट था वो मिल गया था? तो वो था 111वां संविधान संशोधन। Question number two, which article of Indian Constitution prescribes Hindi in Devanagari script as the official language of union? हमारे देश की ऑफिशियल लैंग्वेज है जो, वो हिंदी को कौन सा हमारा आर्टिकल है अनुच्छेद संविधान का वो मान्यता प्राप्त करता है? तो वो है आर्टिकल नंबर 343, 343, ऑप्शन नंबर 3, 343। Question number 3, under which article of the Constitution of India the governor has the power to promulgate ordinances during the recess of legislature? जो हमारे गवर्नर हैं, राज्य के राज्यपाल हैं, उनको कौन सा आर्टिकल मान्यता प्राप्त करता है कि वो ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं? तो वो हमारा आर्टिकल है 213। Which among the following articles of the Constitution of India gives the power to the High Courts to issue writs? जो हमारे रिट्स होती हैं, जो आर्टिकल 32 है हमारा, 32 कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वाला, ये इसको हार्ट एंड सोल कहा था बी आर अंबेडकर जी ने, और इसी के तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को रिट जारी करने की पावर है, उनको अथॉरिटी है। तो जो हमारी हाई कोर्ट रिट जारी करती है वो करती है, आर्टिकल है हमारा जो दो, वो है 226, 226 अनुच्छेद के तहत वो रिट जारी कर सकते हैं। Under which article of the Constitution is the President's rule promulgated on any state in India? जो राष्ट्रपति शासन लगता है भारत के किसी भी राज्य में वो लगता है 356। तीन तरह की इमरजेंसी हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360। ये नेशनल, ये स्टेट वाली और ये फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो ये राष्ट्रपति शासन लगता है 356 में, 356।
Question number six, which of the following is a feature common to both the Indian Federation and the American Federation? Single citizenship, dual judiciary, three list in the constitution और a federal supreme court to interpret the constitution. तो ये चौथे वाला है जो हमारा सुप्रीम कोर्ट, हमने सुप्रीम कोर्ट का कंसेप्ट भी यूएस से ही लिया है, उच्चतम न्यायालय, जुडिशियरी मेन वाला, तो ये पॉइंट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर चार। Which of the following is an extra constitutional agency? वो है हमारा नीति आयोग, तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा NITI Aayog. The constitution of India declares India as, जो भारतीय संविधान है वो भारत को क्या डिक्लेयर करता है? तो उसमें लिखा हुआ है भारत के लिए अ यूनियन ऑफ स्टेट्स, राज्यों का संघ। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज, ना ही हम जो सिद्धांत है हमारा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, ना ही वो पूर्णतः संघवादी है, ना ही वो एकता वाला है, हम हैं क्वासी फेडरल, दोनों की थोड़ी थोड़ी क्वालिटीज़ हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर ए है answer, quasi federal. Elections to Panchayati Raj institutions are conducted by, जो पंचायती लेवल पे पंचायती राज के जो इलेक्शंस हैं वो कौन कंडक्ट कराता है? वो कराते हैं हमारे स्टेट इलेक्शन कमीशंस, वो कराते हैं स्टेट इलेक्शन कमीशंस। एक बार सारे क्वेश्चंस को फिर से देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या था? जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनाने के लिए जो ग्रांट है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया था, वो कौन से आर्टिकल में, मतलब कौन सा संविधान संशोधन था? वो था एक सौ ग्यारहवां, वन हंड्रेड इलेवेंथ। आर्टिकल 343 के तहत हिंदी को देश की देवनागरी स्क्रिप्ट को ऑफिशियल लैंग्वेज यूनियन की डिक्लेयर किया गया है। और जो रिट जारी करते हैं हाई कोर्ट, जो गवर्नर, सॉरी ये क्वेश्चन है गवर्नर का, तो गवर्नर जिस आर्टिकल के तहत ऑर्डिनेंस जारी करते हैं वो है 213। हाई कोर्ट को जो रिट जारी करने की अथॉरिटी है वो है आर्टिकल 226 में। 356 है प्रेसिडेंट रूल स्टेट में, हमारे प्रेसिडेंट रूल स्टेट में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो यूएस में और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो फेडरेशन में वो कॉमन बात क्या थी? सुप्रीम कोर्ट का इंट्रोडक्शन, जो सुप्रीम कोर्ट है उसका इंट्रोडक्शन, सुप्रीम कोर्ट होना दोनों में उच्चतम न्यायालय। और जो चार ऑप्शन दिए गए थे उनमें से एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल एजेंसी, संवैधानिक एजेंसी जो सी थी वो थी नीति आयोग, जिसका संविधान में जिक्र नहीं है, लेकिन ये संवैधानिक एक एजेंसी है संविधान के अलावा जो बाद में बनाया गया था। प्लानिंग कमीशन को इसमें चेंज किया गया है, नीति आयोग ने उसको रिप्लेस किया है। Question number eight, constitution of India declares India, जो हमारा संविधान है हमें क्या डिक्लेयर करता है? राज्यों का संघ, आ यूनियन ऑफ स्टेट्स। और जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है वो कैसा है? Quasi federal.
क्वासी फेडरल। और जो स्टेट में पंचायती राज में जो इलेक्शंस होते हैं वो उनको कौन कंडक्ट कराता है? उनको कराता है स्टेट इलेक्शन कमीशन। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये जितने भी क्विज़ की वीडियोज़ हैं जो अलग-अलग जिस भी टॉपिक की जो भी वीडियो वो आपको अलग-अलग प्लेलिस्ट में मिलेगी, तो वहाँ जाके आप प्लेलिस्ट में से वीडियो भी देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।